सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप android मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप instagram भी यूज़ करते हो और instagram पर अगर आपको कोई मैसेज सेंड करता है या कोई फोटो वीडियो सेंड करता है, अगर आप उसके रिएक्शन से उसका रिप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं मेरे को कोई वीडियो सेंड करता है तो यहाँ पर tap to a send a reaction, अगर मेरे को किसी वीडियो का मैसेज का कोई रिएक्ट करना है तो मैं यहाँ से डायरेक्ट दे सकता हूँ उसका रिएक्शन। अगर आप यहाँ पर प्रेस करके आपको प्रेस करता करते हैं तो यहाँ पर भी रिएक्शंस निकल कर आते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपके रिएक्शंस शो नहीं हो रहे हैं आपको, तो आपको क्या करना है आज की वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर देना, ताकि अगर उनके प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होगा आपका instagram. instagram सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको instagram को डायरेक्टली अपडेट करना होगा गाइज। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करते हैं। तो आपको यहाँ से instagram को सबसे पहले तो अपडेट कर लेना है गाइज। देख सकते हैं मुझे यहाँ पर मैंने अपडेट पहले ही करके रखा हुआ है। अगर आपने अपडेट नहीं किया होगा तो यहाँ पर आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा, तो उसको अपडेट कर लीजिएगा। Then update करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो डायरेक्टली आपको सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऐप्स का, इस पर क्लिक कर लीजिए। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है सेकंड नंबर पर, इस पर क्लिक करिए। Then यहाँ पर सर्च बार में आपको आपका instagram को सर्च कर लेना है। यहाँ से इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर सबसे ऊपर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर आपको क्लिक करना है। Then नीचे आपको क्लियर डेटा, इस पर क्लिक करना है और सबसे पहले इसका क्लियर कैच करना है, then उसका क्लियर ऑल डेटा कर देना है। ये दोनों करने के बाद आप देखिएगा आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और एक बात का ध्यान रखिएगा, जब आप क्लियर ऑल डेटा करेंगे उससे पहले एक बात का ध्यान रखिएगा, आपको अपना पासवर्ड पता होना जरूरी है। जैसे ही आप क्लियर डेटा करेंगे आप लॉग आउट हो जाएंगे, ठीक है, तो आप फिर लॉग इन कर पाएंगे अगर आपको पासवर्ड याद होगा तो। अपने instagram का पासवर्ड याद हो तभी इसको क्लियर डेटा करिएगा। Then उसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो डायरेक्टली अपने instagram को ओपन कर लीजिएगा। instagram को ओपन करने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करिएगा, ऊपर थ्री लाइन्स है इस पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर सेटिंग्स देखने को मिल रहा है आपको, सेटिंग्स पर आइएगा। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे आपको हेल्प का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, हेल्प पर आइए। हेल्प में आने के बाद आपको यहाँ पर रिपोर्ट ए प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है ऊपर की तरफ, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक कर लीजिए। Then उसके बाद यहाँ से shake phone to report a problem है, यहाँ पर इसको बंद कर दीजिए नीचे से। जैसे आप नीचे से बंद करेंगे रिपोर्ट ए प्रॉब्लम यहाँ पर लिखा आएगा, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर आपको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर इंक्लूड एंड कंटिन्यू क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक रिपोर्ट सबमिट करनी होगी गाइज, वो क्या है वो भी मैं आपको बता दूंगा। आपको लिखना है hello Instagram team, in my Instagram Emoji reaction not showing, please give this feature in my Instagram as soon as possible, thanks Instagram team. आपको ये रिपोर्ट सेंड कर देनी है और ऊपर की तरफ आपको सेंड का ऑप्शन मिल ही रहा है, आप यहाँ से ऊपर सेंड कर दीजिएगा। हो सकता है तो आप यहाँ पर अपलोड का ऑप्शन आपको नीचे की तरफ मिल रहा है, अपलोड करके कोई स्क्रीनशॉट लगा दीजिएगा तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। विद इन फोर्टी एट आवर्स या ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी जाएगी। होप आपको सब कुछ समझ आ चुका है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.